अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको रेगुलर नॉटिफिरेशन मिलते रहें डिस्क्रिफिफशन बॉक्स में टेली ग्राम का लिंक दिया हुए टेली ग्रूप जोन कर लिजिए लेगल पाटशाला का रेगुलर अपडेट्स के लिए personally मुझे follow करना चाते हैं तो उसका link पे नीचे description box में आपको मिल जाएगा तो आज इस video में हम discuss करने वाले है current affairs जो की काफी दिनों से video नहीं आ रही थी क्योंकि current affairs नहीं थे काफी दिनों से तो यहाँ पर एक sum up करके लिए गया है 3rd March, 4th, 5th and 6th टोटल 4 दिन के यह current affairs है आपके तो चलिए इस video के start करते हैं कुछ important current affairs 3, 4 and 5th and 6th March के हम यहाँ पर discuss करते हैं चलिए यह morning में हमारा live session होता है 6 बज़े daily Sunday off होता है तो Sunday मत आईएगा अब बाकी Monday to Saturday हम daily live आते हैं 6 बज़े सुबह कुछ important current affairs discuss करते है current affairs judiciary के लिए और यह MPJS का mock test है कल से start हो रहे हैं last है आज registration आप करवा सकते हैं कल से start हो जाएगा चलिए first जो हमारा current affairs है वो है basically आपका देखिए क्या कहता है worldwide life day worldwide life day हमने celebrate किया था 3rd March 2021 को on 20 December 2013 at 68th session the United Nations General Assembly proclaimed 3rd March the day of signature of the convention or international trade in endangered species of wild fauna and flora in 1973 as UN worldwide day theme है अब के बार forest and livelihoods sustaining people and planet basically 3rd March को हम worldwide life day celebrate करते हैं चलिए next चलते हैं बन लेक आगरा फोर्ट अजंता केस अमंग 12 iconic sites अंडर सवच tourist destination डल लेक आपको पता है सबको डल लेक कहां पे हैं श्रीनगर में हैं आगरा फोर्ट आपका अगरा में हैं अजंता आपकी नीचे की साइड में महारास्ट्रा साइड में देखे डेडि सवच्ट तूरिस डेस्टिनेशन इनिशेटिव संडर अज़िए अब आपकी अगरा आपकी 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 नीचे को आपकीए हैं नेक्स देखिए राज्य सभा टीवी लोग सभा टीवी मर्ज इंटू संसर्ड टीवी संसर्ड टीवी में बन चुके है रवी कपूर इनका सीओ अपॉइंट किया गया है दिशिजन वस टेकन इन लाइन विद दी पर्पोजल्स गीवन बाई ये पैनल हैड़ेड बाई फॉर उसका नाम लग दिया गया है संसर्ड टीवी और इसके जो CEO है वो है रवी कपूर नेक्स देखिए इंडियन एड फोर्स पार्टीसपेश्पेट फॉटी पॉर्स पॉर्स ताइंश्प upset गव बंसले लें योज हैं इंडियघ फोर्स आ डर्स नहां फॉर्स नहां कुश्क एरेबिया, सौथ कोरिया एंद बहरेन, स्टार्टिंग ऑन 3rd मार्च, इक्ससाइज विल रन अंटिल 27th मार्च अट अल-दरफा एरबस इन ये UAE, United Arab Emirates, Indian Air Force founded 8 October 1932 को found किया गया था basically इसको, next आईये, Jammu and Kashmir finished top as Kelo India Winter Games conclude in Gulmach, Gulmach में conclude हो चुकी है और Jammu and Kashmir ने top में position मनाई इस बार, the UT stood first for the second successive time, they won 11 gold, 18 silver and 5 bronze to finish with a tally of 34 medals, more than 1000 athletes from various parts of the country participated in तो यह याद रखना है कि आपको खेलो इंडिया विंटर गेम्स कहां पे गंक्लूड किये गे और कहां पे हैल्ड हुए थे गुलमार्ग जो कि आपका किश्मीर में है करनाटका केम सेकेंड विद फाइफ गोडल एंट फॉर ब्रॉंच मेडल्स नेक्स आईए कैशना पाकर किश्मीर में चाहिए फाइस प्रॉंच के कमपनी है टेस्ट फु शीरील नवर टन और असेंड नून फ्लाइट टीड बडाटीव अडिड आटीड प्रॉंच वीड एंटिट प्रॉंच एंड प्रॉंच फॉर रिच्ट यह तो प्रॉंच फॉर घ्ल्ड चंट यह वहाँ पर explode हो गया है successful landing होने से थोड़ा सा पहले होने के बाद plan is to use star ship to shuttle 12 people around moon in 2023 तो यह SpaceX company जो है आप कैसे पर उन्यूर्स में जाने की planning कर रही है लोगों को ले जाने का नेक्स देखिए मैरी कॉम appointed as chairperson of international boxing association champions and veterans committee तो यह जो committee है आपके इनका जो chairperson मैरी कॉम को appoint किया गया है six time world champion pugilist मैरी कॉम will head the committee which consist of most respected worldwide boxing veterans and champions who have achieved significant results and who are ready to share their experience कॉम won olympic bronze medal in 2012 AIBA president है उमर केजूल headquarter लोसे नी श्विजर लेंट की अंदर इनका headquarter basically next देखिए Russia launches first satellite to monitor climate and environment of Arctic it will provide round the clock continuous monitoring of the northern territory of Russia and the sea of the Arctic Ocean satellite will be able to transmit overview images of the Earth's northern polar region and the adsense and areas at least every 15 to 13 minutes Russian Space Agency का नाम है रोस रोस कोस्मस नेक्स देखिए ओके तो यह थे आपके थार्ड फोर्थ फिफ्ट और शिक्स मार्च के कुछ important current affair ज्यादा important नहीं है इसके इंदर एक वाइल्ड लाइफ डे वाला थोड़ा important current affair था इसलिए आपको regular नहीं मिल पाई यह वीडियो उसके रहे समझ आते हैं क्योंकि important current affair थे नहीं तो current affair होंगे तभी हम यहाँ पर लेकिया पाएंगे तो यह यह जरूर आईएगा मैंने already schedule किया हुआ है वो कल सुबह साड़े सब्सक्राइब मॉक टेस्ट है और मॉर्निंग में आपकी क्लास होगी नाइन टू टैन एकेडमी पे लाइव MP land revenue code की और आज रात को भी नो से लेके 10 वे दक CRP से इंपॉर्डर MCQs हम discuss करेंगे link मैं नीचे description box में ते रहा हूं उस link पर click करके आप वहां पर join कर सकते हो और आपको наход using करना काट एवह आप मुट्राइगे skill राएं legal partial and academy पे भी आप लोगों को पढ़ा रहा है तो वहाँ पे भी जाहिए और वहाँ पे भी join कर लीचे और यहाँ पे हम आप लोगों पढ़ाते रहेंगे चलिए तब तक के लिए take care बबाई कल मिलते हैं जो कल हमारा mock test है उसके साथ में सुबह साड़े 10 बजे हमारी YouTube चैनल पे और इसकी अगर आपको PDF चाहिए तो आप इस नंबर पे contact कर लीचेगा 9306838861 जितने भी current affairs होते हैं सबकी PDF आपको यहाँ पे provide करवा दी जाएगी चलिए तब तक के लिए thank you, bye bye, see you